राज्य के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत का ड्रीम प्रोजेक्ट सूर्यधार dam बनकर तैयार हो चुका है। CM trivendra singh rawat के ओएसडी धीरेन्द्र सिंह पवार ने जानकारी देते हुए बताया कि 29 नवंबर को सुबह 11 बजे मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत इसका लोकार्पण कर जनता को समर्पित करेंगे। आपको बता दें कि इस dam से दर्जनों गांव को पेयजल के साथ साथ सिंचाई के लिए भरपूर पानी उपलब्ध हो सकेगा। साथ ही मछली पालन के लिए भी इस परियोजना का उपयोग करने की संभावना व्यक्त की जा रही है। मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत 29 तारीख को ही स्वर्गीय गजेंद्र दत्त नैथानी की मूर्ति का भी लोकार्पण करेंगे, जिनके नाम से इस बांध का नाम भी रखा जाएगा।
उनतीस तारीख को माननीय मुख्यमंत्री जी सूर्यधार जलाशय का लोकार्पण करेंगे और उसमें संभवतः हमारे जो सिंचाई मंत्री हैं वो भी उसमें सम्मिलित होंगे। और मैं बताना चाहता हूँ कि जो सूर्यधार dam का जो निर्माण माननीय मुख्यमंत्री जी ने दूरगामी जो उनकी दृष्टि है उसको देखते हुए उन्होंने एक तो आपको मालूम हो एक सिंचाई के लिए, पेयजल के लिए और पर्यटन के लिए, और उन्होंने एक चीज़ और जोड़ने का प्रयास किया है कि उसमें फिशिंग का भी प्लान है उनका। उस दिन वो फिश भी छोड़ेंगे उसमें, उसकी शुरुआत माननीय मुख्यमंत्री जी उनतीस तारीख को करेंगे।
बहुत ज़्यादा जनसंख्या लाभान्वित होने वाली है और जो अपनी रानी पोखरी न्याय पंचायत है और उसके आसपास के जितने भी गांव हैं, अट्ठारह गांव सारे सम्मिलित होंगे। उनकी जो पेयजल की समस्या, सिंचाई की समस्या निश्चित तौर पर दूर होगी। और जो माननीय मुख्यमंत्री जी का जो ड्रीम प्रोजेक्ट था, जो एक बड़ी दूरगामी सोच को रखते हुए उन्होंने जो सोचा है कि भविष्य में इसका और ज़्यादा लाभ हम सबको और हमारे क्षेत्र को मिलेगा, इस ग्रामीण अंचल को मिलेगा, ऐसी सोच का जो परिणाम अब हम सबके सामने बना हुआ है सूर्यधार dam, और वो सूर्यधार dam माननीय मुख्यमंत्री जी उनतीस तारीख को जनता को समर्पित करेंगे। उसका पूर्ण लाभ जिस उद्देश्य से बनाया गया वो हमारी सब जनता को मिलेगा और बहुत अच्छा प्रोजेक्ट।